आप कौन क्या नाना जी घर पे है जी आं अंदर आईए नाना जी आओ आओ बैठो तुम्हारे आने की खुशी में मैं तुम्हें गाना सुनाता सुनो आपने कभी इनका गाना सुना है कई बाहर सुनना पड़ा है लेकिन जो डर बिजली के कड़कने से नहीं लगता वो डर नाना जी का गाना सुनने से लगता है मगर बचने का उपाय है क्या मैं कुछ करता हूँ नाना जी आप गाना बंद कर दीजिए क्या क्यों बंद कर दूँ वो अंकल जी ठक गये होंगे तो सुभा सुभा सुनेंगे पहली किरन के साथ सुभा का वक्त और आपका सुन्दर गाना ठंडी हवा क्या मज़ा आएगा यह तुमने अकल की बात कहीं शिवा अर्ली मॉर्निंग गाने का मज़ा ही कुछ और है कौन है कौन है वा लगता है कोई चोड गुसाया है अंकल आप मुझे लगा कोई चोर है तुम शिवा हो अहां पर आप यहां क्या कर रहे हैं धीरे बोलो धीरे मैं क्राइम रिपोर्टर हूं और वेदास शेहर में अज दो बड़े गैंग आने वाले हैं पैंधर गैंग और फॉक्स गैंग मैं उन्ही को एक्स पोज करना चाह ठाह मैं पाइम पांतर कहा हो तूम मैं आगज वेहां बैंथर की फूर्ती से किसी का मुकाबला नहीं हो सकता मैं इधर हूँ तो मैं अलर्ट रहना चाहिए था मैं फॉक्स हूँ फॉक्स का शरीर भले ही कमजोर हो दिमाग बहुत तेज होता है को रहे है बकड़ो इसे थी दॉए यो डॉए यह व अंकेर चॉटो अंकेर चॉटो तुए बच्चे कान हो तूम बच्चा नहीं कहना, अंकल! शिवा! शिवा नाम है मेरा! ज तू है जब बच्चा न the 27 कि talking जब बच्चा उखई बच्चा उब अेधा उयक्दा झालत्स वालत्स विजिए अरे पताओ तो क्या हुआ, इतने घबराई हुए क्यों हो, कौन आ गया, पुलिस आ गया, एक बच्चा आ गया, क्या, एक बच्चा, हो एक ही बच्चा, हम सब परवारी पड़ गया, बॉस, बड़ी जोर से मारता है, बॉस, एक बच्चे से डर गये, बॉस, अभी मौका है, भाग लो, नहीं तो, बिढ़ जाओगे, और फिर पच्चताओगे, कमाल करते हो तुम लोग भी, और वो कौन था जिसे पकड़ा था, वो जब फोटों खीच रहा था, तो कोई रिपोटर ही होगा, समझ नहीं आता, बहुत बड़े गैंग है, फॉक्स और पैंथर, वो लोग यहां क्यों आए हैं, यह लोग तो बाहर से ही अपरेट करते हैं, विधा शेहर में तो इन्हें पहली बार देखा, पर आए हैं तो कुछ करना होगा ही, आप लोग पुरानी निउस बगेरा देख दोक्टर सेन, फोल्डिंग टैंक लेकर वेदा शेहर आ रहे हैं, अरे, रुको, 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 क्या कहा तुमने, अभी कौन सी ख़बर पढ़ी, दोक्टर सेन, फोल्डिंग टैंक लेकर वेदा शेहर आ रहे हैं, यहीं बात है, यह फोल्डिंग टैंक वेदा शेहर में वहां से इसे वीनस सिटी में जाना है आवने एक्जिबीशन के लिए ये बड़ा स्पेशल फॉल्डिंग टैंक है ये फॉल्डिंग टैंक क्या है अंकल? डॉक्टर सेन ने ऐसा टैंक बनाया है जो छोटा तो नहीं होता पर उसे फोल्ड किया जा सकता है और फोल्ड करके हाई अल्टिटुड में या कहीं भी ले जाया सकता है इसका मतलब ये है कि ये पैंथर और फॉक्स गैंक टैंक की चोरी करने आ रहें? अरे तब तो हमें पता करना चाहिए कि लुटेरों का टैंक पर कभज़ा करने का क्या प्लान है एक बच्चे से करकर भाग खड़े हुए तुम लोग इतना बड़ा मिशन कैसे पुरा करोगे ये बच्चा आगे भी हमारे का मिटांग अड़ाएगा इसलिए तुम लोग जाओ और उस बच्चे को पकड़ कर लाओ नहीं बॉस हमारे बसका नहीं उसके लिए तो स्पेशल कमांडोस को ही बेजना पड़ेगा ये बस एक बच्चे को पकड़ कर लाना है तुम और तुम्हारे कमांडोस मिलकर जाओ और उसे पकड़ कर लाओ तो फिर उसके लिए बाकी सब कमांडोस के क्या जरूरत मैं अकेला पकड़ कर ले आता हूँ नहीं वो अकेला बच्चा ही हम पांच के बराबर है हम लोग तो दस के बराबर है फिर भी उसके लेने हम सब को पीटा ओके हम लोग उसे पकड़ कर लाते है उसकी फोटो दो फोटो तो नहीं है किता है क्ह। और पाइए प्र्काणि नहीं है हम की नहीं किनारे वाला उसकी वी वो फोगारत रही है कुई बच से छोड़ो है तो इनचार में ही हम अभी जाते मैं अभी आता हूँ, तुम लोग यही ठैरो बोलो, तुम लोगों में से सबसे बहादूर कौन है, जो बड़े बड़ों को पीट देता है मैं, मैं ही हो सबसे बहादूर, इसे ज्यादा बहादूर हो कौन सकता है एक बहुत गाओं में दो स्टाक हुआई, मैंने ऐसा मारा, ऐसा मारा उधर से कराटे चाप, उधर से फ्लाइं केक, दस मिनट में मैदान साफ वा, वैसे तुमारी शकल देख के लगता तो नहीं कि तुम इतने बहादूर हो सकते हो अंकल, दिखावे पे मत जाओ, अपनी अकल लगाओ, ओके, तो चलो हेल्प, शिवा, शिवा, हेल्प, हेल्प अरे, क्यों ले जा रहे हो, कहां ले जा रहे हो, मैंने आखिर किया क्या है तुम्ही ने हमारे साथियों को पीटा था ना नहीं, क्या बात कर रहे हो, मैं कैसे बीट सकता हूँ, मैंने किसी को नहीं पीटा जान बचाने के लिए जूट बोल रहे हो नहीं, नहीं, मैं जूट नहीं बोल रहा हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ वैसे तो हमेशा जूट ही बोलता हूँ, पहली बार सच बोल रहा हूँ मारने वाला तो पीछे है, जोज तुहें चेस कर रहा है वो देखो, उसकी चेसिंग, क्या मैं ऐसी चेसिंग कर सकता हूँ, बोलो, बोलो तुम लोग माराब में आये हो क्या, मारो इसे, सब एक साथ आकर लड़ो मेरे अकेले के बसका नहीं रुको, रुको मेरा कोटा हो गया, मैं पहले आया था, तुम बागी पे जारी रहो नहीं, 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 भार रहो, अरे, बसकरो कर दो के एक शर्ट पर छोड़ता हूं बताओ तुम लोग यहां वेदा शहर में क्यों आयों सच-सच पूरा प्लान बताओ अगर हमने बता दिया तो पॉस लोग हमें नहीं छोड़ेंगे उसकी चिंता मत करो मैं तुम्हें ऐसी जगा भेजूंगा जहां से वो तुम्हें कभी नहीं ढूंड सकेंगे यानी जेल तो जल्दी बता जल्दी पता बता दो पॉक्स का दिमाग बहुत तेज चलता है और पैंथर की फूरती का कोई मुकाबला नहीं टुम्हें एका बख्ड़रक मैंप्सब्स कि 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 मारोसे! शीवा वो देखो पैंथर टैंक का कंटेनर थोड़ रहा है के अभ़ा जार खा 들ता रहा है कर दोड़ आए आपके आपके दोड़ से इन आपके विवार भ्याँ वो रहा है झालुब रहा है इनको यहां से दूर ले जाना पड़ेगा बना ज्यादा नुक्सान होगा खतम करो उस बच्चे को जिवाश जिवाश शिवाश। अरे यह लड़का कहा गया जाने दो लर्के को छड़ो आम लोग जल्दी से यहां से निकल लेते हैं अरे, वो रहा सामने? रुको, रुको, रुक जाओ, वरना हम सब थाई में जाएंगे! अंचपना थाराह सामने? प्रड़े, चरब शना हम जाएंगे! कि अजय खिटाए भी दिटूर अजय खिलेगे! लुको लुको ये खाई में गिरने बाला है ओके पार्ट सेकिल का ब्रेक बस करो और किता पीटोगे अब मैं एक रास्ता बताता हूं आप उस तरफ ले चलिए ओके अब आप सामने जाकर रुप दो हैं सामने सामने क्या है वो नहीं दिख रही जेल लेटलू सिंग जी हमें जेल में ढाल दो लेकिन इस शिवा से बचा लो बहुत मारता है ये कितनी पावर है इसमें अब कहां गया फॉक्स का तेज दिमाग उससे ज्यादा तेज नहीं है और वो पैंथर की फूर्ती कहां गई शिवा से ज्यादा कोई फूर्ती ला नहीं तांक यू शिवा आज फिर तुम्हारी वज़ा से एक बहुत ही इंपोर्टेंट चीज गलत हाथ में जाने से बच गई हाँ कि उलते में थ्यादा हे रहादा से पिझा जाधा और वो में से एक थिवास